नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में Realme C25Y vs Xiaomi Redmi Note 11 4G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले है इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो Realme C25Y में 6.48 इंच जबकी Redmi Note 11 4G में 6.29 इंच की लेंथ मिलती है जोकी Realme C25Y से कम है विड्ट की बात करें तो Realme C25Y में 2.99 इंच जबकी Redmi Note 11 4G में 2.91 इंच की विड्ट मिलती है जोकी Realme C25Y से कम है बात करें थिकनेस की तो Realme C25Y में 0.36 इंच जबकी Redmi Note 11 4G में 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो Realme C25Y में 200 ग्राम्स जबकी Redmi Note 11 4G में 179 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कमपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Realme C25Y में IPS LCD जबकी Redmi Note 11 4G में AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियों दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियों नौ मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Realme C25Y में 6.5 इंच जबकी Redmi Note 11 4G में 6.43 इंच जबकी Redmi Note 11 4G में 6.43 इंच बिलती है Screen to Body Ratio, Realme C25Y में 81.59 प्रतिशत जबकी Redmi Note 11 4G में 84.64 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो Realme C25Y में 270 प्रतिशत जबकी Redmi Note 11 4G में 409 प्रतिशत मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जोकी मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो Realme C25Y में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Wide Angle Primary Camera, Macro Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है और Redmi Note 11 4G की बात करें तो इसमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera, macro camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है बात करें video camera की तो Realme C25Y में 8 different type के features मिल जाते है और Redmi Note 11 4G की बात करें तो उसमें 7 different type के features मिल जाते है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Realme C25Y में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 6 different features मिलते है और Redmi Note 11 4G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 4 different features मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाये तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो Realme C25Y में Mali G52 जबकि Redmi Note 11 4G में Adreno 610 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Realme C25Y में Unisoc T610 और Redmi Note 11 4G में Qualcomm Snapdragon 680 मिलता है बात करें RAM की तो Realme C25Y में 4GB की RAM मिलती है जबकि Redmi Note 11 4G में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 4GB, 6GB, 6GB RAM मिल जाती है बात करें इंटर्नल मेमरी जिसको हम Storage भी कहते है वो Realme C25Y में 128GB की Storage मिलती है जबकि Redmi Note 11 4G में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 64GB, 64GB, 128GB Storage मिल जाती है इक्स्पांडबल मेमरी की बात करें तो Realme C25Y में अप्टो 256GB जबकि Redmi Note 11 4G में अप्टो 1TB है ओपरेटिंग सिस्टम दोनों फोन में Android V11 देखने को मिलती है बाटरी की बात करें तो दोनों फोन में 5000mAh देखने को मिलती है अई अब में फीचर को देखते हैं कलर्स की बात करें तो Realme C25Y में दो कलर्स जबकि Redmi Note 11 4G में तीन कलर्स ओप्शन मिलते हैं सब इंफोमशन देखने के बात करें प्राइस की तो Realme C25Y में एक ही वेरियंट देखने को मिलता है जो की 4GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 11,999 रूपीस में मिल जाता है वही अगर बात करें Redmi Note 11 4G की तो उसमें तीन वेरियंट देखने को मिलते हैं जो की 4GB RAM 64GB स्टोरेज के साथ 13,499 रूपीस 6GB RAM 64GB स्टोरेज के साथ 14,499 रूपीस 6GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 15,999 रूपीस में मिलते हैं दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो Realme C25Y में 4 फायदे और 0 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Xiaomi Redmi Note 11 4G की तो उसमें 8 फायदे और 6 नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Redmi Note 11 4G आगे है में कैमरा में दोनों फोन सेम ही है फ्रंट, सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफोर्मेंस में Redmi Note 11 4G आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले कॉम्पेटिटर फोन की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi 9 Prime है, दुसरा Realme C25Y है, तीसरा Moto G 22 4G है और लास्ट कॉम्पेटिटर फोन की बात करें तो उसमें Poco M4 Pro है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना